नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर दिवांशु गुप्ता, को फाउंडर ThyDoc। दोस्तों, आज के वीडियो में हम बात करेंगे अपेंडिक्स के ट्रीटमेंट के बारे में। हम जानेंगे कि अपेंडिक्स का इलाज कैसे किया जाता है, अपेंडिक्स का दर्द उठने पर क्या ऑपरेशन करना ज़रूरी है या फिर ऑपरेशन के बिना दवाइयों से अपेंडिक्स का दर्द ठीक किया जा सकता है। उसके अलावा मैं आपको बताऊंगा अपेंडिक्स के ट्रीटमेंट के लिए कुछ घरेलू उपाय ताकि आप अपेंडिक्स का इलाज घर पर ही कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं हम आज की वीडियो। दोस्तों, जब अपेंडिक्स में सूजन आ जाती है, इसे हम मेडिकल भाषा में अपेंडिसाइटिस कहते हैं। इसका ट्रीटमेंट कुछ फैक्टर्स पर डिपेंड करता है, जैसे कि जब पेशेंट को अपेंडिक्स का दर्द होता है और डायग्नोसिस अपेंडिसाइटिस का बन चुका होता है, तो ये देखा जाता है कि ये अपेंडिक्स कहीं फटा हुआ तो नहीं है। इस फटे हुए अपेंडिक्स को टेक्निकल भाषा में अपेंडिक्स रप्चर भी कहा जाता है। उसके अलावा देखा जाता है कि अपेंडिक्स के चारों ओर कोई लंप, मांस या पस की कोई गांठ है या नहीं। ये सारा डायग्नोसिस पेट की सोनोग्राफी से हो जाता है। उसके बाद डिसाइड होता है कि अपेंडिक्स का ट्रीटमेंट कैसे करना है। दोस्तों, आजकल काफ़ी रिसर्चेज सामने आई हैं जिनमें देखा गया है कि अगर अपेंडिक्स का दर्द उठने पर पेट की सोनोग्राफी में दिखता है कि अपेंडिक्स फटा हुआ नहीं है, अपेंडिक्स के चारों तरफ कोई पस की गांठ या उसके चारों तरफ कोई मांस या लंप तो इकट्ठा नहीं हुआ है, तो उसका इलाज एंटीबायोटिक से भी किया जा सकता है। परंतु यह जो डिसीजन है कि अपेंडिक्स का इलाज ऑपरेशन से होना है या एंटीबायोटिक से होना है, यह बिना डॉक्टर की सलाह से नहीं करना चाहिए। दोस्तों, अब अगर कुछ ऐसा होता है कि आपको अपेंडिक्स का दर्द हुआ और डॉक्टर ने आपको अपेंडिसाइटिस डायग्नोज किया, परंतु आपके अपेंडिक्स की सूजन को देखकर यह बताया कि आपको ऑपरेशन की ज़रूरत नहीं है और यह दर्द एंटीबायोटिक से ठीक हो सकता है, तो मैं आपको यहाँ कुछ घरेलू उपचार या होम रेमेडीज़ के बारे में बताऊंगा जिन्हें अपनाकर आपके अपेंडिक्स की सूजन खत्म हो जाएगी और आपको ऑपरेशन की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। दोस्तों, इसमें पहला उपाय है दाना मेथी का सेवन करना। दाना मेथी का सेवन करने से आपके अपेंडिक्स में जो म्यूकस है या पस है वह बनने से रुक जाता है और अपेंडिसाइटिस का दर्द उठने से आप बच जाते हैं। दाना मेथी के सेवन के लिए आप दाना मेथी के 2 बड़े चम्मच लीजिए और 1 लीटर पानी में इसे करीबन आधा घंटा उबालिए। उस पानी को ठंडा होने के लिए छोड़ दें, उसे छान लें और इस पानी का दिन में 2 बार सेवन करें। दोस्तों, इसमें दूसरा उपाय है पुदीने की पत्तियों का सेवन करना। पुदीने की पत्तियों का सेवन करने से जो अपेंडिसाइटिस के सिम्टम है, जैसे कि जी मिचलाना या नोजिया होना, उसमें बहुत आराम मिलता है। आप 5 से 6 पुदीने की पत्तियां लीजिए, उसे पानी में उबालिए, पानी को ठंडा कीजिए, उसे छानिए और इस पानी को दिन में करीबन 3 बार सेवन कीजिए। दोस्तों, अगला उपाय है छाछ, जिसे हम अंग्रेजी में Buttermilk भी कहते हैं, उसका सेवन करना।
यह छाछ आसानी से डाइजेस्ट हो जाती है। उसके अलावा इस छाछ में बहुत सारे प्रोबायोटिक्स होते हैं जो कि अपेंडिक्स करने वाले बैक्टीरियाज की ग्रोथ को रोकते हैं और अपेंडिक्स की सूजन को कम करते हैं। आप इस छाछ में जीरा, अदरक, पुदीना या धनिया की पत्ती भी डाल सकते हैं। उसके साथ आप हल्का सा नमक डाल के इस छाछ का पूरे दिन सेवन करें। दोस्तों, अगला है हरे चने का सेवन करना। दोस्तों, हरे चने में एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टीज़ होती हैं, मतलब ये अपेंडिक्स की सूजन को कम करता है। हरे चनों को खाने के लिए आप एक रात पहले हरे चनों को पानी में उबाल लें और अगले दिन या तो आप उसे कच्चा खा सकते हैं या फिर उबाल के या स्टीम करके भी खा सकते हैं। दोस्तों, अगला है Garlic या लहसुन। Garlic या लहसुन में एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टीज़ होती हैं जो कि अपेंडिक्स की सूजन को कम करती हैं और जो बैक्टीरिया अपेंडिक्स करते हैं ये उनको भी मारता है। आप Garlic की कुछ कलियों को कच्चा पीसकर ले सकते हैं पानी के साथ, और अगर पॉसिबल हो तो इस लहसुन या Garlic को खाली पेट लें, क्योंकि लहसुन सबसे ज़्यादा इफेक्टिव खाली पेट होता है। दोस्तों, अब अगर आपको अपेंडिक्स का दर्द हो गया है या अपेंडिसाइटिस हो गया है तो आपको अपनी डाइट में फ्रेश फ्रूट्स लेने चाहिए, fresh vegetables लेने चाहिए या उनके जूसेस लेने चाहिए, उबली हुई सब्जियां खानी चाहिए, अंकुरित चने, अंकुरित सोयाबीन या अंकुरित सलाद को खाना चाहिए। आपको अंकुरित दालें लेनी चाहिए, फाइबर रिच फूड लेना चाहिए, दिन में कम से कम 10 से 12 ग्लास पानी पीना चाहिए, छाछ और दही का सेवन करना चाहिए। दोस्तों, अपेंडिक्स का दर्द होने पर आपको कुछ फूड आइटम्स को अवॉइड भी करना चाहिए, जैसे कि जिनमें High sugar हो और हाई फैट हो, Cold drinks हो, Soda Drinks हो, बाहर का पैकेज्ड खाना हो, broccoli, बीन्स, राजमा, छोले ऐसी सब्जियां जो कि गैस बनाती हैं, आप उन्हें अवॉइड करें। बेकरी आइटम्स जैसे कि pastries, cakes, spicy food, alcohol, caffeine, आप इन्हें भी अवॉइड करें। दोस्तों, परंतु अब आपके अपेंडिक्स को देखकर डॉक्टर ने अगर तुरंत ऑपरेशन की सलाह दी है तो आपको तुरंत ऑपरेशन कराना चाहिए। दोस्तों, अब अगर सोनोग्राफी में दिख रहा है कि मरीज के अपेंडिक्स में सूजन है, उसका अपेंडिक्स फटा हुआ नहीं है, उसके चारों तरफ कोई मांस या लंप का कलेक्शन नहीं है या पस की कोई गांठ नहीं है, तो इसका इमीडिएट ऑपरेशन किया जाता है। अपेंडिक्स के ऑपरेशन को हम मेडिकल भाषा में अपेंडिसेक्टोमी कहते हैं। ये दो तरीके से किया जा सकता है, एक तो बड़े चीरे से जिसे ओपन अपेंडिसेक्टोमी भी कहा जाता है, और एक दूरबीन से जिसे लेप्रोस्कोपिक अपेंडिसेक्टोमी भी कहते हैं। दोस्तों, ओपन अपेंडिसेक्टोमी में मरीज के पेट के सीधे हाथ की तरफ निचले हिस्से में एक पॉइंट होता है जिसे हम मैकबर्नी पॉइंट्स कहते हैं, वहाँ पर चीरा लगाकर किया जाता है।
दोस्तों, जो दूसरा तरीका जिसे लेप्रोस्कोपिक अपेंडिसेक्टोमी भी कहते हैं, इसमें दूरबीन की मदद से अपेंडिक्स को निकाला जाता है। इस लेप्रोस्कोपिक अपेंडिसेक्टोमी में पेट में छोटे छोटे 3 जगह चीरे किए जाते हैं इंस्ट्रूमेंट्स को पेट में अंदर डालने के लिए, और उसकी मदद से अपेंडिक्स को निकाला जाता है। इस दूरबीन से किए गए ऑपरेशन में जो चीरे आते हैं वो बहुत छोटे होते हैं, पेशेंट को दर्द बहुत कम होता है, इन्फेक्शन के चांसेस बहुत कम होते हैं और जो आपका हॉस्पिटल में रुकने का समय या जिसे हॉस्पिटल स्टे भी कहते हैं वो भी बहुत कम होता है। दोस्तों, ज़्यादातर केसेस में अपेंडिक्स निकालने के लिए चाहे कोई सी भी टेक्निक इस्तेमाल की गई हो, मरीज को यूजुअली पूरा ही बेहोश किया जाता है, जिसे जनरल अनेस्थीसिया भी कहा जाता है। दोस्तों, अगर आपको डॉक्टर ने अपेंडिक्स का ऑपरेशन बोल दिया है तो आपको डॉक्टर को अपने बारे में 3 चीज़ें हमेशा बतानी है। पहला कि आप प्रेग्नेंट हैं या नहीं, दूसरा आपको किसी चीज़ से एलर्जी है या नहीं, और तीसरा आपको कोई ब्लीडिंग डिसऑर्डर यानी खून की कोई बीमारी है या नहीं। दोस्तों, जब अपेंडिक्स का ऑपरेशन दूरबीन से किया जाता है तो मरीज को छुट्टी या तो सेम डे शाम को दे दी जाती है या मैक्सिमम अगले दिन तक उसे छुट्टी दे दी जाती है। इसके विपरीत अगर मरीज का ऑपरेशन बड़े चीरे से हुआ है तो उसे करीबन 2 दिन बाद तक छुट्टी मिलती है। दोस्तों, अपेंडिक्स का ऑपरेशन चाहे वो दूरबीन से किया गया हो चाहे वो चीरे से किया गया हो, मरीज 2 से 3 दिन के बाद नहा सकता है, यह ध्यान रखते हुए कि टाँकों में इन्फेक्शन ना हो। और अपेंडिक्स के ऑपरेशन के 5 से 7 दिन बाद मरीज नॉर्मल एक्टिविटीज़ अपनी लाइफ की कर सकता है। हालांकि थोड़ी जो भारी एक्टिविटीज़ हैं जैसे कि स्पोर्ट्स है, जिम है, स्विमिंग है या कोई हैवी वेट उठाना है, वो 2 से 3 हफ्तों के लिए ऑपरेशन के बाद तक नहीं करना चाहिए। अपेंडिक्स के ऑपरेशन के 3-4 दिन के बाद ही मरीज आराम से चल फिर सकता है और सीढ़ियाँ चढ़ सकता है। दोस्तों, यहाँ आपको ध्यान ये रखना है कि डिस्चार्ज होने के बाद घर पर अगर मरीज को बुखार हो जाए, टाँके की जगह पर ब्लीडिंग होने लगे, बदबूदार मवाद आने लगे, टाँकों में दर्द बढ़ जाए या मरीज को उल्टी दस्त होने लगे, जी मिचलाने लगे, तो आपको तुरंत डॉक्टर से संपर्क करना चाहिए। दोस्तों, अब ऐसी कंडीशन अगर हो गई है कि अपेंडिक्स के चारों तरफ पस की एक छोटी सी गांठ सोनोग्राफी में दिख रही हो, तो ऐसे केस में इमीडिएटली ऑपरेशन नहीं किया जाता है। ऐसे केस में पहले मरीज को एंटीबायोटिक्स दी जाती है ताकि उस गांठ को सुखाया जा सके, और ये एंटीबायोटिक्स इंट्रावीनस आईवी रूट मतलब नसों से डायरेक्ट दी जाती है ताकि उस गांठ को जल्दी सुखाया जा सके।
और सूखने के बाद 4 से 6 हफ्तों के बाद इस ऑपरेशन को किया जाता है। ऑपरेशन चीरे से और दूरबीन दोनों तरह की टेक्निक से किया जा सकता है। दोस्तों, कभी-कभी ऐसा होता है कि अपेंडिक्स फट जाती है और अपेंडिक्स के चारों तरफ पस की एक बहुत बड़ी गांठ दिखने लगती है। ऐसे केस में भी ऑपरेशन इमीडिएटली नहीं किया जाता है। ऐसे केस में पेट में एक छोटी सी ट्यूब डाली जाती है जिससे अपेंडिक्स के चारों तरफ जो पस की गांठ है उससे पस बाहर आ जाए और वह सूख जाए। उसके साथ ही आईवी एंटीबायोटिक्स यानी एंटीबायोटिक्स आपके नसों से दी जाती है ताकि वह मवाद को सूखने में मदद करती है। मवाद के सूखने के बाद 4 से 6 हफ्तों के बाद ऑपरेशन किया जाता है और यह ऑपरेशन ओपन टेक्निक से भी यानी चीरे से और दूरबीन दोनों तरीके से किया जा सकता है। दोस्तों, उम्मीद है यह वीडियो आपको पसंद आएगी। ऐसी और हेल्थ रिलेटेड वीडियो देखने के लिए हमारे YouTube channel ThyDoc Health को सब्सक्राइब करें। स्वस्थ रहें, सुरक्षित रहें। धन्यवाद।